आर्शिस नाम का संग्ठन है ये केवल जातिबाद और संप्रदाईता पैदा करता है और इस हिंदुस्तान की राजनिती का दुर्प्योग करता है चाहे मोदी के माद धिम्से हो ये जूटे आदमी है और लोगों से जब से 6-7 साल से बैठे हैं शिवाए जूट के कुछ काम नहीं करते हैं संथ समाज को गुमरा कर रखा है और दुर्भाग की थोड़ा सा ये भी है कि हिंदुस्तान का जो संथ समाज हो ज्यादा तेरा अनपड है समझे ने और जो पडालिखा वर्ग है वो सब समझता है और इनके नबब फिर्दी जो पडालिखा संथ समाज है वो बीजेपी के इनके खिलाप है बिलकुल एक दम छे आज यो बहगत सिंग का सुबास का नाम तो लेते हैं लेकिन उन्होंने क्या चाहा था किसान और मजदूर की बहगत सिंग ने बात रखी है लेकिन बहगत सिंग का फोटो फोटो लगाते हैं उनके कामों को कभी याद करते हैं प्रक्टिकल कहा करते हैं बहगत सिंग को ये बहगत सिंग के तो दुस्मन है एक नमबर के ये लेकिन ये जो अंदोलन है ये बिल्कुल और्गिनाईज है मोधी कितनी ताकत लगा ले, कितनी फूट डाले, कितना पैसा फेग ले, किसनी पुलिस फोर्स लगा ले, बिलकुल में काबू आने वाले नहीं है सच्छे काल तुसी जोड़ चुके हूँ, अक्खर दे नाल, किसाना दा अंदोलन इस वक्ट पक्या होया है, खास करके बीजेपी नूँ टार्गेट किता जा रहा है ते बीजेपी नूँ के अंदे चलाण वाली आरेसेस, ओ भी निशानेते हैं, आरेसेस दे, तो रिवरोधी साट नालने, आरेस समाजी ने, सांते, किसाना नों हमयादेर नी पहुंचे, गाल बात करांगे राम नाम जी, नमस्का स्वामी नित्यानंद स्वामी जी, कैसे देखते हैं इतना बड़ा संघर्ष, क्योंकि आपने वो संघर्ष भी देखा, जो अमर्जंसी में देश में किसानों का चल रहा था, और आज ये संघर्ष भी पहले भी जो संघर्ष हुए हैं, चाहिए वो अमर्जंसी के अंदर पीपली कांड था, जो यहां से 10 किलोमेटर दूर खरकोदा एक कसवा है, उसके पास पीपली कांड हुआ था, अमर्जंसी के अंदर नस्वंदी के अंदर जवरस्ति नस्वंदी करते थे, तो उसमें 10-15 लाख लोग जो है उस आंदोलन में इखटे हुए और काफी सरकार का और टकरा हुआ जनता का तो वो भी आंदोलन हमने देखा है और उसके बाद में 1988 में वो तो निशुच्छेतर का अंदोलन था हमरजंशी का 1988 में आंदोलन हुआ वोट कलब के उपर जो मेंदर सिंग टिक है जो किसानों के नेता थे वो पूरी ताकत के साथ हूट करके आए और वहां आंदोलन हुआ और मैं खुद उस आंदोलन में आजिर था कहते हैं कि वो अंदोलन भी सरकार ने कुचल दिया था हैं कुचल वा दिया था कैसे रही थी तब की रन ने तो वो जो 76 का अंदोलन था अमरजंसी के दोरान का उसमें तो जो है कुछलने की कोशिस किये थी लेकिन सरकार उसमें भेवित हो गई थी लेकिन उसमें कोई मुद्दा नहीं था वो जो अंदोलन था अच्छी हैत्तर का वो कोई अमर्जंसी में नस्वंदी करते थे जवर्ष्टी लोग कुछे नस्वंदी करके मार दिये थे और पुलिस से मुठ फेड़ होगी दी पुलिस के आदमी भी मार दिये थे लोगों ने लेकिन उसका तारगेट नहीं था कोई भी जिस तरीके बोल र जाजनिती का दुर्प्योग करता है चाहे मोदी के माद ध्यम्शे हो और यह तो यह हम यह मानकर चलते हैं कि यह जो आर्शस है या बीजेपी पारिटी है या इसके विंग हैं यह सब जो है अंबानी और आडानी के जो है गुर्गे हैं और वो जो पुंजी पती जो लोग जो आदेश देते हैं आप इस बाद से अंदाजा लगा सकते हैं कि पंजाब और अर्याना और शूत्री भारत के अंदर आज से 2-4-6 महिने पहले ही बड़े-बड़े गोडाम बना दिये गए हैं इसका मतलब कानुन बादम बनता है पहले पुंजी पति आदेश देता है औ 20-30 लाख क्रोड का जो एक सिस्टम है किस्टी के उपर ने धारित है इसके उपर पुंजी पतियों जिन नजरें थी काफी टाइम से तो इसको कैसे कप जाया जाए तो यह तीन कानून हैं यह तीन कानून अंबानी और अडानी को फली भूत करने के लिए सारे हिंदुस्तान की किस्टी को अपनी जेब में डालने के लिए या उससे जो आए हो वो आम किसान को ना हो बलकि सीधी सीधी सारी मोटी मोटी पुंजी वो आमबानी और अडानी के जो हाथों में चली जाए और उसका मध्दम सरकार होती है बीजेपी यह कहती थी कि 2022 में किसानों की आमदन दोगनी होगी किसान खुशाल होगा लेकिन नितियों का आ जाना कैसे देखते हैं यह इसलिए देखते हैं जो बीजेपी को हो या मौर्दी को यह जो जितने इन्होंने जुम्ले फैंके हैं यह जूटे आदमी हैं और लोगों से जब 6-7 साल से बैठे हैं शिवाए जूट क कुछ काम नहीं करते हैं और आप यह देखेंगे 15 लाख देंगे दो लाख को क्रोड को रोजगार देंगे और हर विक्ति को जो हर रोजगार मिलेगा और अगर्शी के आए दुगनी करेंगे और जो है क्या नाम है हर आदमें खाते हैं 15 लाख रुपया यह एक बड़ी समाज को गुमरा कर रखा है और दुर्भाग की थोड़ा सा यह भी है कि हिंदुस्तान को संथ समाज ज्यादा तर अनपड है और जो पडालिखा वर्ग है वो सब समझता है और इनके 90 पिजदी पडालिखा संथ समाज है वह बीजएपी के खिलाप है बिलकुल एक दम से और देख लियो गुजरात के अंदर आकि इंसानों का अत्यारा है तो इंदुस्तान की गद्दी पे बैठकर क्या करेगा हूँ बान की पहले मिल गी थी उसकी तो यहां भी वहीं काम सुरू कर दिया उसने वह चोटे सतर पर था यह बड़े सतर के उपर है क्या किसान इसी तरह दब जाएंके जिस तक Coward आवना की पहले होता रहा है कि सान्द अपने वाले हैं लग रहा हैं वहीं उसी बात भी मैं आ रहा हूं जो मैंने देखा पहले का जुचेतर का अंदोलन था अठासी का अंदोलन था लेकिन वह जन का अंदोलन थे वह ओर्गेनाईन नहीं थी और वो जो अंदोलन थे वो केवल एक दो प्रांतों के थे यह अंदोलन पूरे देश का है पूरे देश का मीडिया में जो है इस बात पर नजराए गडाए रहा है कि पूरे देश का किसान क्या सामिल है वास्ता में आज आप देखेंगे एक पूरा मीनी भारत जो है इस अंद वादी हैं हम कौन हैं हम तो सामाजी कारी करता हैं तो इनकी ठेकेदारी नहीं है अग्यों फैसला करें जिसको चाहें सरीफ बना दे किसी को आतिंक वादी बना दे यह तो जंता फैसला करेगी इस बात का यह हुरते कौन हैं यह तो खुद जी अंग्रेजों के दलाल रहे हैं ये जो RSS वाले हैं ये तो कंग्रेश के दलाल रहे हैं इन्होंने कब आजंदिया अंदोलन भाग लिया आज ये बहगत सिंग का शुबास का नाम तो लेते हैं लेकिन उन्होंने क्या चाहा था किसान और मजदूर की बहगत सिंग ने बात रखी है लेकिन बहगत सिंग का की भूमी का कैसे देखते हैं पंजाब की भूमी का एक बड़े भाई की है और यह तो कल जो है अर्याना पंजाब दो गए थे लेकिन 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 सच्चाई यह है कि पंजाब वाक्य में जो है इस आंदोलन के अंदर ऐसी अगवानी करी है पूरे देश की अर्याना ही कि न में पंजाब का हम बहुत बड़ा तहे दिल से शुक्रिया करते हैं कि उन्होंने पूरी ताकत से बड़ी प्लानिंग से इस आईजन को किया है तो इसलिए पूरा देर से एक जूट कर दिया ना किसान आज से पहले कभी एक जूट नहीं हुए थे यह पहला आफसर है पुरी त लगाले और अंडर प्रसंट जीत होनी है यह दन्यवाद आपने बात दन्यवाद संत इनाना गलबात कर रहे सिगे सिद्धय तो और देनाने के है कि मोदी सरकार किसाना दी नहीं सौन रही थे किसाना दाज़डा अंदोलन है अपने सफलता वालवाद रहाए ते जिद की ज अपने सहोगी नवरीज सीवाद अनार करन शर्मा अखर दिले